Hello friends, welcome to Israfil study. तो आज के इस Video में हम लोग प्रतिशत यानी percentage निकालना सीखेंगे, वो भी बिल्कुल ही आसानी से। तो इसीलिए Video को लास्ट तक देखिएगा। तो चलिए हम Video को शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम जान लेते हैं कि प्रतिशत यानी percentage किसे कहते हैं। तो दोस्तों अगर हम प्रतिशत का संधि विच्छेद करेंगे तो क्या होगा, ये होगा प्रति प्लस शत, ठीक। तो हम जान लेते हैं दोस्तों कि प्रति मतलब क्या होता है। प्रति मतलब दोस्तों प्रत्येक, और शत मतलब दोस्तों एक सौ। तो दोस्तों प्रतिशत का मतलब हुआ कि प्रत्येक सौ पर, यानी प्रतिशत जो निकाला जाता है वो प्रत्येक सौ पर निकाला जाता है। और दोस्तों प्रतिशत का जो चिन्ह होता है ना, साइन चिन्ह, वो इस चिन्ह का, इस चिन्ह से हम डिनोट करते हैं प्रतिशत को। कहीं भी अगर आपको ये चिन्ह दिख जाए तो आपको समझना है कि वो क्या है, प्रतिशत है, यानी हमें प्रतिशत निकालना है। तो दोस्तों प्रतिशत क्या है कि प्रत्येक सौ पर जो निकाला जाता है उसे हम प्रतिशत कहते हैं और इसे हम इस चिन्ह से डिनोट करते हैं। तो आपको ये याद रखना है। अब हम इसके संबंधित क्वेश्चन को हल करेंगे। दोस्तों क्वेश्चन है, हमें यहाँ तीस रुपये का दस प्रतिशत निकालना है। तो दोस्तों देखिए हम कैसे निकालते हैं, बहुत ही आसानी से। हम लिखेंगे तीस, ठीक, और ये जो का है ना, का का मतलब दोस्तों क्या होता है, गुना। तो हम लिखेंगे यहाँ गुना। आपने बोर्ड मास में पढ़ा होगा कि का का मतलब होता है गुना। अब देखिए यहाँ क्या है, दस प्रतिशत है, ये प्रतिशत का चिन्ह है कि नहीं, तो ये दस प्रतिशत है, यानी हमें तीस का दस प्रतिशत निकालना है। तो दोस्तों अब देखिए प्रतिशत निकालने का कौन से हम क्या करेंगे, ये जो दस प्रतिशत है ना, हम प्रतिशत को नहीं लिखेंगे, यानी प्रतिशत को हटा देंगे। तो जैसे ही हम प्रतिशत को हटाएंगे तो हम बट्टा में एक सौ लिखेंगे, यानी हम लिखेंगे दस, ठीक, और इस प्रतिशत को हम हटा देंगे। तो जैसे ही हम प्रतिशत को हटाएंगे तो क्या करेंगे, बट्टा में एक सौ लिखेंगे। क्यों एक सौ लिखेंगे, क्योंकि प्रतिशत का मतलब होता है प्रत्येक सौ पर। तो दोस्तों जैसे ही हम प्रतिशत का चिन्ह हटाएंगे तो क्या करेंगे, बट्टा में एक सौ लिखेंगे। अब हम इस जीरो से ये जीरो कैंसिल कर सकते हैं, इस जीरो से ये जीरो भी कैंसिल कर सकते हैं। तो दोस्तों इसका आंसर क्या होगा, तीन रुपया, यानी तीस रुपया का दस प्रतिशत हो गया तीन रुपया। तो आप इस तरह प्रतिशत को निकाल सकते हैं। तो इस तरह हम प्रतिशत निकालते हैं। एक और क्वेश्चन देखिए दोस्तों, अगर हमें एक सौ का तीस percentage निकालना है तो कैसे निकाल लेंगे।
तो सिंपल हम लिखेंगे एक सौ, ठीक। और इस का का मतलब क्या होता है, गुना, तो हम लिखेंगे गुना का चिन्ह। अब यहाँ देखिए हमें एक सौ का तीस प्रतिशत निकालना है, तो हम लिखेंगे तीस और इस प्रतिशत को नहीं लिखेंगे, यानी हम प्रतिशत को हटा देंगे। तो जैसे ही हम प्रतिशत को हटाएंगे तो क्या करेंगे, बट्टा में एक सौ लिखेंगे, ठीक। तो इस जीरो से ये जीरो कैंसिल हो जाएगा, इस जीरो से हम एक जीरो कैंसिल कर सकते हैं। तो दोस्तों क्या होगा, दस तिया तीस, तो ये हो जाएगा दोस्तों तीस रुपया, यानी सौ रुपया का तीस प्रतिशत हो गया तीस रुपया। तो इस तरह दोस्तों हम प्रतिशत निकालते हैं बहुत ही आसानी से। एक और क्वेश्चन देखिए दोस्तों, बड़ी संख्या वाला, यानी अगर हमें सात हज़ार का पचास प्रतिशत निकालना हो तो कैसे निकालेंगे। देखिए हम लिखेंगे सात हज़ार, इसका पचास प्रतिशत निकाल रहे हैं तो का का मतलब क्या होता है, गुना, तो हम लिखेंगे गुना और हम यहाँ लिखेंगे पचास। तो हम इस प्रतिशत को नहीं लिखेंगे तो प्रतिशत को हटाएंगे तो क्या करेंगे दोस्तों, बट्टा में एक सौ लिखेंगे, ठीक। तो इस जीरो से ये जीरो कैंसिल हो गया, इस जीरो से यहाँ हम एक जीरो कैंसिल कर सकते हैं। तो दोस्तों सात पंचे पैंतीस, ठीक, और ये दो जीरो। तो दोस्तों सात हज़ार का पचास प्रतिशत हो गया पैंतीस सौ, यानी तीन हज़ार पाँच सौ। तो इस तरह दोस्तों हम प्रतिशत को बहुत ही आसानी से निकालते हैं। दोस्तों अब हम जानेंगे कि प्रतिशत को भिन्न में कैसे बदला जाता है। जैसे कि मान लीजिए कि ये दस प्रतिशत है और इसे हमें भिन्न में बदलना है, तो कैसे बदलेंगे। तो दोस्तों देखिए कॉन्सेप्ट, जब भी हम प्रतिशत को भिन्न में बदलेंगे ना तो ये जो प्रतिशत वाला चिन्ह है ना, इसे हटा देंगे। तो इसे हटाएंगे तो क्या करेंगे, बट्टा में एक सौ लिखेंगे। तो देखिए दोस्तों कैसे हम लिखेंगे दस और इस प्रतिशत को हटाएंगे तो बट्टा में एक सौ लिखेंगे, ठीक। अब ये हो गया दस बट्टा एक सौ, यानी ये हमारा भिन्न के रूप में है। भिन्न क्या होता है कि बट्टे के फॉर्म में होता है। यहाँ से इसे हम सरल भी कर सकते हैं, इस जीरो से ये जीरो कैंसिल हो जाएगा। तो दोस्तों ये हो जाएगा एक बट्टा दस, यानी दस प्रतिशत का भिन्न में हो गया एक बट्टा दस। तो इस तरह हम इसे हल करेंगे। दोस्तों एक और देखिए, अगर हमें बीस प्रतिशत को भिन्न में बदलना हो तो हम लिखेंगे बीस, तो इसे हम भिन्न में बदल रहे हैं तो हम प्रतिशत को हटाएंगे, तो प्रतिशत को हटाएंगे तो बट्टा में एक सौ लिखेंगे, क्योंकि इसका संबंध इस प्रतिशत के साथ है इसीलिए। अब हम इसे सरल कर सकते हैं, यहाँ से ये जीरो कैंसिल हो जाएगा, तो ये हो जाएगा दोस्तों दो बट्टा दस। तो हम इसे दो से कैंसिल कर सकते हैं, दो एकान दो, पाँच दूनी दस, तो दोस्तों ये हो जाएगा एक बट्टा पाँच, यानी बीस प्रतिशत का भिन्न में हो गया एक बट्टा पाँच। तो इस तरह हम प्रतिशत को भिन्न में बदलेंगे। अब हम जानेंगे कि भिन्न को प्रतिशत में कैसे बदला जाता है। तो दोस्तों दो बट्टा पाँच एक हमारा भिन्न है, इसे हम प्रतिशत में बदलेंगे। तो दोस्तों इसका कॉन्सेप्ट देखिए, जब भी हम भिन्न को प्रतिशत में बदलेंगे तो एक सौ से गुना करेंगे, ठीक। अगर हम प्रतिशत को भिन्न में बदलेंगे तो बट्टा में एक सौ लिखेंगे, अगर हम भिन्न को प्रतिशत में बदलेंगे तो एक सौ से गुना करेंगे, ठीक। तो ये है कॉन्सेप्ट। तो दो बट्टा पाँच को हमें भिन्न में बदलना है तो क्या करेंगे, एक सौ से गुना करेंगे तो ये प्रतिशत में बदल जाएगा। तो यहाँ से हम इसे हल कर सकते हैं, पाँच से हम सौ को कैंसिल कर सकते हैं तो बीस पंचे क्या होगा, एक सौ। तो दोस्तों बीस दूना चालीस, तो ये हो जाएगा चालीस और ये प्रतिशत। तो दो बट्टा पाँच का प्रतिशत में हो गया दोस्तों चालीस प्रतिशत। तो इस तरह हम भिन्न को प्रतिशत में बदलते हैं। एक और क्वेश्चन देखिए, अगर हमें तीन बट्टा चार को प्रतिशत में बदलना है तो हम लिखेंगे तीन बट्टा चार। तो प्रतिशत में बदलेंगे दोस्तों तो हम क्या करेंगे, एक सौ से गुना करेंगे, ठीक। तो ये प्रतिशत में चेंज हो जाएगा। अब हम इस चार से सौ को कैंसिल कर सकते हैं, यानी पच्चीस चौका सौ, तीन से पच्चीस को गुना कर लेते हैं। तो दोस्तों तो क्या होगा, पच्चीस तिया पचहत्तर और ये percentage. तो दोस्तों हमने तीन बट्टा चार को प्रतिशत में बदला तो ये हो गया पचहत्तर प्रतिशत। दोस्तों अब देखिए ये जो पचहत्तर प्रतिशत है ना, इसे हम भिन्न में बदलते हैं, देखते हैं कि तीन बट्टा चार आता है कि नहीं। देखिए ये क्या है, पचहत्तर प्रतिशत है, और हम इसे भिन्न में बदलेंगे तो क्या लिखेंगे, पचहत्तर, और ये इस प्रतिशत को हटाएंगे तो बट्टा में क्या लिखेंगे, एक सौ लिखेंगे, ठीक। अब हम इसे कैंसिल कर सकते हैं पच्चीस से, तो पच्चीस तिया पचहत्तर और पच्चीस चौका एक सौ। तो दोस्तों ये हो जाएगा तीन बट्टा चार। तो दोस्तों बराबर हो गया तीन बट्टा चार, तीन बट्टा चार। तो इस तरह आप चेक भी कर सकते हैं। तो दोस्तों इस तरह हम प्रतिशत के सवालों को हल करते हैं, प्रतिशत को भिन्न में बदलते हैं और भिन्न को प्रतिशत में बदलते हैं। तो उम्मीद करता हूं कि आपको वीडियो समझ आई होगी, और आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, और आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को Subscribe ज़रूर कर लीजिए।